Hi everyone, आज के वीडियो लेक्चर में हम सॉल्व करेंगे एक rectangle puzzle, ठीक है। और उस rectangle puzzle को सॉल्व करते करते हम किसी एक स्पेशल मैथमेटिकल स्ट्रक्चर की तरफ जाएंगे, ठीक है। सो rectangle puzzle है क्या? हमें चाहिए एक प्लेन पेपर, ठीक है। तो इस प्लेन पेपर का एक हम रेक्टेंगुलर हिस्सा काट देंगे, ठीक है। सो हमारे पास क्या बनेगा? एक प्लेन पेपर जिसका जो है एक रेक्टेंगुलर हिस्सा निकाल दिया है, ठीक है। सो मान लीजिए वो रेक्टेंगल हिस्सा ये है और हमको इस रेक्टेंगुलर पीस को इस फुटप्रिंट में एडजस्ट करना है, इसमें फिट करना है, ठीक है। तो मान लीजिए हमारा जो नॉर्मल तरीका है वो है वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो हम इस रेक्टेंगल को इसके अंदर इस तरह से फिट कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ यही पॉसिबल तरीका नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारे पॉसिबल वेज हैं इस रेक्टेंगल को इसके अंदर फिट करने के, ठीक है। तो वही सारे तरीके हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि हम सिर्फ इसको इस तरह से नहीं, इसको जो है ऐसे घुमा के भी इसमें रख सकते हैं, ठीक है, या फिर इसको जो है फ्लिप करके इसमें रख सकते हैं, या फिर इसको जो है हॉरिजॉन्टली फ्लिप करके रख सकते हैं। बहुत से तरीके हैं, ठीक है। लेकिन कुछ तरीके जो नहीं हैं, जैसे कि हम इसको जो है 90 डिग्री पे अगर रोटेट करें तो इसमें फिट नहीं बैठता, ठीक है। लेकिन 180 पे करें और 90 घुमाएं तो इसमें फिट बैठता है। तो हम वो सारे पॉसिबल वेज को डिस्कवर करेंगे जिससे हम इस रेक्टेंगुलर पीस को इसमें फिट करते हैं, ठीक है। और उन सारे पॉसिबल वेज को इकट्ठा करेंगे और देखते हैं कि उससे क्या बनता है, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. सो पहला तरीका हम क्या करते हैं कि हम इस रेक्टेंगल को नंबर देते हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है। अगर मैं इसको पलटूं तो इसकी बैक साइड भी हमने नंबर लिखे हैं, ठीक है। तो जैसे ये वन है तो इसके एकदम पीछे क्या है, वन है। ये टू है तो इसके करस्पॉन्डिंग इसके पीछे क्या है, टू है, एंड इसी तरह से थ्री एंड फोर, ठीक है। तो ताकि जब हम इसको फ्लिप करें, उल्टा सीधा करें, तो हमारे पास वो नंबर्स हों, ठीक है। तो पहला तरीका क्या है कि हम इसको जो है इस तरह से फिट कर सकते हैं, यानी कि नंबर्स किस तरह से हो इसमें, वन टू थ्री फोर, यानी कि हमने जो है इस पे कोई भी एक्शन नहीं किया है, ना हमने इसको रोटेट किया है, ना इसको फ्लिप किया है, ठीक है। तो पहला तरीका क्या है कि कुछ भी ना करना, यानी कि डूइंग नथिंग। तो हमारा पहला तरीका क्या है, डूइंग नथिंग। तो उस केस में हमारी पोजीशन क्या आ गई, वन टू थ्री फोर। इस चीज़ को आप नोट करके रखिए। मेरे पास दूसरा तरीका क्या है इसको इसमें फिट करने का, कि अगर मैं इस रेक्टेंगल को इस तरह से होल्ड करूं, ठीक है, और ये मेरा हॉरिजॉन्टली मैंने इसको पकड़ा हुआ है, अगर मैं मान लेती हूँ ये मेरा वर्टिकल है, ये मेरा हॉरिजॉन्टल है, और इस हॉरिजॉन्टली मैं इसको क्या करती हूँ, फ्लिप करती हूँ, ठीक है। तो जो पहले मेरे पास क्या था, वन टू थ्री फोर था, इसको हॉरिजॉन्टल में फ्लिप करने के बाद मेरे पास क्या आता है, टू वन फोर थ्री, ठीक है। तो सेकंड तरीका क्या है मेरे पास कि मैं इसको क्या कर सकती हूँ, हॉरिजॉन्टल फ्लिप कर सकती हूँ। तो इस तरह से भी ये रेक्टेंगल इसके अंदर फिट बैठता है। तो जो जो मैं कर रही हूँ इसका मैं एक मैप बनाऊंगी, ओके। तो पहले मेरे पास क्या था, मेरा एक नॉर्मल था वन टू थ्री फोर, इसको मैंने हॉरिजॉन्टली फ्लिप किया तो ये भी मेरे पास एक तरीका है जो कि क्या है, टू वन फोर थ्री। तो आप देख रहे होंगे जब हम इसको हॉरिजॉन्टली फ्लिप करते हैं तो मेरे पास क्या होता है, जो ये टू थ्री वाला कॉर्नर है वो इधर चला जाता है और वन फोर जो है इस साइड आ जाता है, ठीक है। यानी कि थ्री गया इस साइड, फोर गया इस साइड, टू गया यहाँ और वन गया यहाँ, यानी कि हॉरिजॉन्टली इसमें चेंज आया है, ठीक है। मेरे पास तीसरा तरीका क्या हो सकता है कि ये कि जिस तरह से हम हॉरिजॉन्टल फ्लिप कर रहे हैं उसी तरह से हम वर्टिकल फ्लिप कर सकते हैं, यानी कि वर्टिकल यानी कि ये वाला, तो हम इसको जो है पहले हमने हॉरिजॉन्टल इस तरह से किया था, अब हम इसको जो है वर्टिकल यानी इसको इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरा है नॉर्मल पोजीशन यानी कि डूइंग नथिंग, और मैं इसको जो है वर्टिकल फ्लिप देती हूँ। तो वर्टिकल फ्लिप देने के बाद भी ये रेक्टेंगल जो है इस फुटप्रिंट के अंदर एकदम सही बैठता है। तो उस केस में क्या हुआ हमारा फोर थ्री टू वन, ठीक है। तो हम दूसरा क्या कर सकते हैं, वर्टिकल फ्लिप, ठीक है। सो उसका भी मैंने क्या बना दिया, मैप बना दिया। तो ये मेरा नॉर्मल था, अब मैंने जब इस पे वर्टिकल लगाया तो क्या हो गया, फोर थ्री टू वन। तो इसमें हुआ क्या कि जो आपका ऊपर नीचे हो गया, यानी कि वन ऊपर था तो वन नीचे आ गया है, फोर ऊपर चला गया है, थ्री ऊपर चला गया है, टू नीचे आ गया है। अब हमने इसको जो है हॉरिजॉन्टली कर दिया, वर्टिकली कर दिया, ठीक है। अब देखो अगर आप इसको किसी भी साइड से करो, जैसे कि हमने इसको जो है पहले हॉरिजॉन्टल फ्लिप दिया था ऐसा, तो हमारे पास आया टू वन फोर थ्री, और चाहे आप इसको इस साइड से करो तो भी वही आता है, ठीक है। तो चाहे आप उल्टा करो या फिर सीधा करो तो आपका आंसर सेम आ रहा है, इसलिए हम इसको सिर्फ हॉरिजॉन्टल फ्लिप पकड़ के चलेंगे। उसी तरह वर्टिकल के साथ है। अब हम बात करते हैं कि रोटेशन से क्या हो सकता है, ठीक है। तो पहली बात, अगर मैं इसको 90 डिग्री रोटेट करूं, ठीक है, तो ये जो रेक्टेंगल है इसके अंदर फिट नहीं बैठता। सो 90 डिग्री से इसको रोटेट करने से इसके अंदर बैठता ही नहीं है, ठीक है। तो हम वो वाले वेज को डिस्कस कर रहे हैं जिससे ये रेक्टेंगल इसके अंदर फिट बैठ जाए, तो 90 वाले को हम नहीं पकड़ेंगे।
तो कौन से वाले को पकड़ेंगे? 180 को, ठीक है। तो जब हम इसको 180 से करते हैं तो हमारे पास क्या हो रहा है ये 3 4 1 2, ठीक है। भले ही उल्टे आ गए हैं लेकिन क्या आया 3 4 1 2, यानी कि जब हम जो है इसको रोटेट करते हैं तो हमारे पास क्या आता है 3 4 एंड 1 2, ठीक है। हम फिर से जो है इसको 270 से रोटेट करते हैं तो फिर से ये फिट नहीं बैठता, तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। अब फिर से अगर हम 360 से करते हैं तो फिर से हमारे पास क्या आ जाता है 1 2 3 4, यानी कि नॉर्मल पोजीशन। तो इसलिए हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। तो 360 यानी यानी कुछ भी ना करना। तो हमारे पास जो चौथा वे है वो कौन सा है, रोटेशनल है, ठीक है। By what, by 180, rotating by 180, ठीक है। और कोई ऐसे तरीके हैं क्या जिससे हम इस पे अप्लाई करें तो ये इसके अंदर फिट बैठ जाए, ठीक है। देखिए एक और पॉसिबल हो सकता था, वो क्या कि अगर हम इसको डायगोनली करें, ठीक है। मान लीजिए ये हमारा रेक्टेंगल ना होता, ये हमारा स्क्वायर होता। अगर ये स्क्वायर होता तो अगर इस डायगोनल के अक्रॉस अगर मैं इसको फ्लिप करती, यानी कि इसको पकड़ के थ्री को, यानी क्या कि मैं इस थ्री को पकड़ के यहाँ पे वन पे ले जाती, तो हम इसको इस तरह से करते हैं। तो जब ऐसे करते हैं तो ये जो है खड़ा सा हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर ये रेक्टेंगल के बजाय स्क्वायर होता तो, तो अगर मैं इसको डायगोनली इसको फ्लिप करती तो भी वो स्क्वायर उसके अंदर फिट बैठ जाता। ये आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि और कोई पॉसिबल वे नहीं है। मैं डायगोनल के अराउंड अगर इसको फ्लिप करूं तो हमारी पोजीशन चेंज हो जाती है और वो इस रेक्टेंगल के अंदर फिट नहीं बैठता, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ तो यहाँ पे सिर्फ चार पॉसिबल वेज हैं यूनिक, ठीक है, जिससे हम इस रेक्टेंगल को इसके अंदर फिट करते हैं। अब मैं क्या करूंगी कि ये जो चार एक्शन है, ये सब क्या है, ये एक्शन है एक्चुअली। इन एक्शन का एक सेट बनाऊंगी, ठीक है। मान लीजिए उसको नाम देते हैं एस। तो पहला क्या है, डूइंग नथिंग, ठीक है। सो डूइंग नथिंग, अभी मेरे पास इसको कुछ नाम नहीं है देने के लिए, इसलिए बस ऐसे, ठीक है। दूसरा है हॉरिजॉन्टल फ्लिप, इसको आप आराम से एच नाम दे सकते हो। तीसरा है वर्टिकल फ्लिप, इसको आप जो है वी नाम दे सकते हो। और चौथा है रोटेशन, ठीक है। तो हमारे सेट के अंदर चार एलिमेंट आ चुके हैं, ठीक है। मैं आपको एक चीज़ याद दिलाना चाहती हूँ, जब आपने group theory पढ़ा था तो मैंने कहा था कि वहाँ पे एलिमेंट कुछ भी हो सकते हैं। एलिमेंट का मतलब सिर्फ नंबर्स नहीं, ठीक है। वो एलिमेंट मैट्रिक्स हो सकती हैं, वो पॉलिनोमियल हो सकते हैं और इस केस में वो एक्शन हो सकते हैं, ठीक है। अभी तक मैंने ये नहीं कहा है कि हम कुछ group theory पढ़ रहे हैं, मैं बस आपको बताना चाहती हूँ कि मैंने इनको एलिमेंट कहा है, ठीक है। तो जब आप एलिमेंट कहते हो तो वो कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है, ऑल राइट। अब यहाँ पे एक खास बात कि अगर मैं इसको एक बार हॉरिजॉन्टली फ्लिप करूँ, ठीक है, मैंने इसको हॉरिजॉन्टली फ्लिप किया और फिर इसको वर्टिकली फ्लिप करूँ, फिर मैंने इस पोजीशन पे वर्टिकल अप्लाई किया, तो मेरे पास आता है थ्री फोर वन टू, ठीक है। क्या आया हमारे पास? थ्री फोर वन टू, जो कि किससे आता है? रोटेशन से आता है, ठीक है। यानी क्या कि मैं पहले इस कार्ड पर हॉरिजॉन्टल अप्लाई करती हूँ, फिर वर्टिकल अप्लाई करती हूँ, तो मेरे पास क्या आता है? आर आता है। यानी कि मैं ऐसे लिख सकती हूँ कि आर किसके बराबर है? एच वी के बराबर है, ठीक है। यानी क्या कि पहले हॉरिजॉन्टल फ्लिप अप्लाई करो, फिर वर्टिकल फ्लिप अप्लाई करो, आपके पास क्या आएगा? रोटेशन बाय 180 डिग्री, ठीक है। अब इसका उल्टा करके देखते हैं। इसका उल्टा यानी क्या? हम्म, इसका उल्टा यानी क्या कि पहले हम इसको वर्टिकली फ्लिप करते हैं और फिर इसको हॉरिजॉन्टली फ्लिप करते हैं। तो पहले मैंने इसको किया वर्टिकली फ्लिप और फिर हॉरिजॉन्टली फ्लिप, तो फिर से क्या आ गया ये थ्री फोर वन टू, जो कि क्या है? रोटेशन है। यानी कि आप पहले वर्टिकल अप्लाई कीजिए, फिर हॉरिजॉन्टल अप्लाई कीजिए, ठीक है, और फिर क्या आ गया आपके पास? फिर से रोटेशन आ गया। तो यहाँ पे एक खास बात है, मैं अपने सेट को थोड़ा सा छोटा बनाना चाहती हूँ, ठीक है, मतलब इसके अंदर कम आ, कम अल्फ़ाबेट डालना चाहती हूँ, ठीक है। तो पहले मेरे पास एस क्या था? एस था डूइंग नथिंग, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और रोटेशन। लेकिन मैं इस रोटेशन को जो है एच और वी के रूप में लिख सकती हूँ, ठीक है। सो मेरा अब नया सेट क्या बन गया है? S is equal to doing nothing, फिर हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और आर को मैं लिख सकती हूँ एच वी, जो कि किसके बराबर है? वी एच के बराबर है, ठीक है। अब आप ये कहोगे कि एच और वी के बीच में मैंने कुछ ऑपरेशन नहीं लगाया है, ठीक है। यहाँ पे ऐसे लग रहा है जैसे कि मैं इनको मल्टीप्लाई कर रही हूँ, लेकिन ये मैं यहाँ पे एक्शन को अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। मैंने जो इसको घुमाया, फ्लिप किया, जो ये मैंने किया, ये इसका ऑपरेशन है, ठीक है। जैसे ऐड करना, माइनस करना, मल्टीप्लाई करना, लेकिन मैंने यहाँ पे इसको इस तरह से किया, ये जो अप्लाई किया वही इसका ऑपरेशन है। तो वही आप इसको जो है इस डॉट को ऑपरेशन मान लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे एक सवाल उठता है कि मेरे पास अब एक सेट है, इसके अंदर चार एलिमेंट हैं और मेरे पास बाइनरी ऑपरेशन भी है। बाइनरी ऑपरेशन क्यों है? क्योंकि मैं यहाँ पे दो एलिमेंट को जो है जोड़ सकती हूँ। जैसे कि मैंने अभी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल फ्लिप को जोड़ा और मेरे पास क्या मिला, रोटेशन मिला, ठीक है। उसी तरह से मैं और भी चीज़ें ट्राई कर सकती हूँ। मैं जो है रोटेशन और वर्टिकल को अप्लाई करके देखती हूँ और देखते हैं मैं हमारे पास क्या आता है। यानी कि मैं इन एक्शन को जो है बाइनरी ऑपरेशन इन पे लगा सकती हूँ, ठीक है। सो पहले है रोटेशन, रोटेशन यानी कि थ्री, रोटेशन यानी कि ये थ्री फोर वन टू, और फिर इस पे लगाते हैं वर्टिकल, यानी मैंने पहले आर किया फिर वर्टिकल करते, वर्टिकल यानी कि इसको इस तरह से, तो मेरे पास क्या आता है two one three four, two one four three, ये क्या है, ये है हॉरिजॉन्टल, ठीक है। अगर मैं रोटे, इसी तरह से आप पहले वर्टिकल और फिर आर कीजिए, फिर से आपके पास क्या आएगा, हॉरिजॉन्टल आएगा। अब एक और ट्राई करते हैं, एक रोटेशन करते हैं, एक हॉरिजॉन्टल करते हैं, तो बिल्कुल मुझे ऐसा लगता है कि हमारे पास वर्टिकल आना चाहिए। तो पहले मैंने इसको जो है रोटेट किया, फिर हॉरिजॉन्टल अप्लाई किया, यानी कि इस तरह से, और मेरे पास आया है फोर थ्री टू वन, जो कि क्या है, वर्टिकल है। उसी तरह से एच आर भी क्या है, वी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखोगे कि मैं कोई भी एक्शन करती हूँ, ठीक है, मैंने दो एक्शन लिए, एक हॉरिजॉन्टल लिया, एक वर्टिकल लिया, इन दोनों को अप्लाई किया, तो वो जो नई चीज़ आई वो भी एक एक्शन थी जो इस एस से बिलोंग करती है, ठीक है। आप इनमें से कुछ भी ले लिए, एक दो तीन चार, इन चार में से कोई भी दो एलिमेंट लीजिए, एच भी ले लीजिए, उनको अप्लाई करोगे तो जो नया एलिमेंट आएगा वो भी एक उसी सेट का एक एक्शन होगा, ठीक है। उसी तरह से अगर आप वी आर लेते हो, इन दोनों को अप्लाई करते हो, तो जो नया इनसे रिजल्ट आ रहा है वो हॉरिजॉन्टल आया, जो कि उसी सेट में बिलोंग करता है। उसी तरह से जब आपने हॉरिजॉन्टल और रोटेशन लिया, उनको अप्लाई किया, तो आपने देखा कि वर्टिकल आ रहा है, ठीक है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग सी बात है कि हमने क्या किया, एक सेट लिया, उसमें एक ऑपरेशन लगाया, ठीक है, और हमने देखा कि जब भी आप उन सारे एलिमेंट्स पे उस ऑपरेशन को लगाते हो तो वो जो नया एलिमेंट आता है वो ऑपरेशन लगाने के बाद वो जो एलिमेंट होता है वो फिर से उसी सेट में बिलोंग करता है। यानी क्या कि ये जो एस सेट है इस डॉट के साथ, ठीक है, यहाँ पे आप फर्स्ट टाइम एक ऐसा बाइनरी ऑपरेशन देख रहे हो, एक ऐसा ऑपरेशन देख रहे हो जो ना एडिशन है ना मल्टीप्लिकेशन है, डिवीजन तो हमने कभी देखा ही नहीं है, ठीक है। तो ये एक ऐसा ऑपरेशन है जो आप प्रैक्टिकली देख रहे हो, ठीक है। तो इस सेट को इस ऑपरेशन के साथ लगाती हूँ तो ये आपकी क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है, ठीक है। ये क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है, ठीक है, जो कि ग्रुप होने की पहली प्रॉपर्टी है। अब इसकी मैं एक और ख़ास बात आपको बताना चाहती हूँ, ठीक है, तो वो ये कि हम तीन एक्शन लेंगे, एक हॉरिजॉन्टल, एक वर्टिकल और एक डूइंग नथिंग, ठीक है। तो सबसे पहले जो है हम हॉरिजॉन्टल वाली पोजीशन लेते हैं, तो यानी क्या कि टू वन फोर थ्री, ठीक है। तो हम ये कर सकते हैं, पहले हॉरिजॉन्टल पर अप्लाई करते हैं वर्टिकल, ठीक है, और फिर करते हैं डूइंग नथिंग। और फिर दूसरे केस में क्या करेंगे, पहले जो है हम हॉरिजॉन्टल करेंगे, फिर वर्टिकल और डूइंग नथिंग करेंगे, ठीक है। और देखते हैं दोनों का आंसर सेम आता है कि नहीं आता। ऑब्वियसली वो सेम आने वाला है, ठीक है। तो हमारे पास हॉरिजॉन्टल है, फिर मैं करूँगी इसको वर्टिकल और फिर डूइंग नथिंग मतलब कुछ भी ना करना। तो हमारे पास क्या आया, थ्री फोर वन टू, जो कि क्या है हमारा रोटेशन है, ठीक है। नेक्स्ट में हम क्या करेंगे कि हम पहले हॉरिजॉन्टल करेंगे, ठीक है, हॉरिजॉन्टल यानी ये, और फिर वर्टिकल और डूइंग नथिंग करेंगे, ठीक है। तो मैंने किया वर्टिकल और फिर डूइंग नथिंग, तो मेरे पास फिर से क्या आया, आर आया। और ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है, ये प्रॉपर्टी है एसोसिएटिविटी। ये मैंने सिर्फ आपको एक एग्जांपल करके देखा दिखाया है, ठीक है। आप सारे एलिमेंट्स पे ये चीज़ कर सकते हो। तो एसोसिएटिविटी भी ये फॉलो करता है, ठीक है। तीसरी बात करते हैं हम, क्या इसकी आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पहले बताना चाहती हूँ, मैंने पहले कहा है कि यहाँ पे जो एलिमेंट्स हैं वो एक्शन है। एक एक्शन बताइए जिस पे हम कोई दूसरा एक्शन अप्लाई करें और हमारा आंसर वही आ जाए, ठीक है। आइडेंटिटी का मतलब क्या होता है कि मैं इस ई के साथ उस ए को ऑपरेट करूं तो मुझे वापस में ए मिले, ठीक है। तो यहाँ पे इसके आइडेंटिटी क्या है, डूइंग नथिंग, यानी कि ये वाली पोजीशन वन टू थ्री फोर वाली पोजीशन। इस पे जब मैं हॉरिजॉन्टल फ्लिप करती हूँ तो मेरे पास क्या आता है, ये जो रिजल्ट है ये किस चीज़ का है, ये हॉरिजॉन्टल फ्लिप का ही तो है, ठीक है। सो डूइंग नथिंग के साथ मैंने क्या अप्लाई किया, हॉरिजॉन्टल अप्लाई किया, और मेरे पास आंसर ये जो आया रिजल्ट, ये क्या आया मेरे पास, ये हॉरिजॉन्टल ही आया, ठीक है। या फिर आप जो है पहले हॉरिजॉन्टल वाला पोजीशन लीजिए, ये हॉरिजॉन्टल वाला पोजीशन ले लिया मैंने, ठीक है, और फिर आप कुछ भी मत कीजिए, यानी कि डूइंग नथिंग, ओके। सो मैंने डूइंग नथिंग वाला एक्शन कर दिया, तो मेरे पास जो पोजीशन है अभी, जो एक्शन है वो कौन सा है, ये मेरे पास हॉरिजॉन्टल वाला ही है, ठीक है। यानी क्या कि इस rectangle puzzle की जो आइडेंटिटी है वो क्या है, डूइंग नथिंग, ठीक है। अब मैं डूइंग नथिंग नहीं कहूँगी, इसको मैं नाम दूंगी आइडेंटिटी, ठीक है, सो मेरे पास क्या है, इसकी आइडेंटिटी भी है। ठीक है, सो इसकी आइडेंटिटी क्या करती है, एग्जिस्ट करती है। ठीक है, अब ऑब्वियसली चौथा क्वेश्चन क्या आता है, क्या इसका इन्वर्स एग्जिस्ट करता है, क्या हर एलिमेंट का इन्वर्स एग्जिस्ट करता है। ठीक है, आइडेंटिटी का इन्वर्स आइडेंटिटी ही। ठीक है, अब बात है हॉरिजॉन्टल फ्लिप की। तो हॉरिजॉन्टल फ्लिप ये रहा मेरा। ठीक है, तो इस हॉरिजॉन्टल फ्लिप पर मैं ऐसा कौन सा एक्शन अप्लाई करूँ कि मुझे आइडेंटिटी मिले, मतलब मैं इस पे ऐसा क्या अप्लाई करूँ कि मुझे वन टू थ्री फोर वाला पोजीशन मिले। ऑब्वियसली अगर मैं फिर से एक बार इसको हॉरिजॉन्टल फ्लिप करती हूँ तो मैं, मेरे पास क्या मिलता है, वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल का इन्वर्स क्या है, खुद हॉरिजॉन्टल ही है। ठीक है, यानी कि अगर मेरे पास हॉरिजॉन्टल पोजीशन है और मैं इसको आइडेंटिटी लाना चाहती हूँ तो मुझे एक बार फिर से हॉरिजॉन्टल करना पड़ेगा। ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल फ्लिप का इन्वर्स क्या है, हॉरिजॉन्टल फ्लिप है। उसी तरह से अगर मेरे पास मान लीजिए वर्टिकल वाला पोजीशन है, यानी कि ये पोजीशन है, ठीक है, इसमें आपको उल्टा दिखेगा, तो मान लीजिए मेरे पास वर्टिकल वाला पोजीशन है, ये मेरा आइडेंटिटी था, ये वर्टिकल है, तो अगर मैं इस वर्टिकल वाले पोजीशन को ई में बदलना चाहती हूँ, यानी कि फिर से वन टू थ्री फोर में लाना चाहती हूँ, तो मुझे एक बार फिर से क्या करना पड़ेगा, वर्टिकल करना पड़ेगा। यानी कि वर्टिकल फ्लिप का क्या है, वर्टिकल फ्लिप ही इन्वर्स है। ठीक है, अगेन वही बात, अगर मैं इसको वन एटी से रोटेट करती हूँ, थ्री फोर वन टू आता है और मुझे फिर से आइडेंटिटी लेना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, फिर से वन एटी से इसको रोटेट करना पड़ेगा, यानी कि आर इन्वर्स क्या है, आर ही है। ठीक है, तो ये बहुत खास तरह का हमारे पास ग्रुप बन गया है। ठीक है, फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है कि इन्वर्स भी क्या होती है, एग्जिस्ट करती है। तो सबसे पहली कॉन्ग्रेचुलेशंस कि ये जो हमारा सेट है ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ग्रुप है। ठीक है, जब ग्रुप आता है तब बात आती है कि क्या वो अबीलियन है। ठीक है, अबीलियन है यानी कि क्या वो कम्यूटेट करता है। और यहाँ पे मैंने सारी पॉसिबल चीज़ें आपको दिखा दी। R is equal to H V and V H is also R. ठीक है, so H V is equal to V H. उसी तरह से R V is equal to H, V R is equal to H, both are equal, R H and H are also equal, यानी कि ये जो है कम्यूटेट भी करता है। ठीक है, तो ये सिर्फ कोई अब, सिर्फ ग्रुप ही नहीं, ये क्या है, एक अबीलियन ग्रुप भी है। ठीक है, अब हम इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखते हैं और हमारे पास आज एक नया ग्रुप आ गया है। ठीक है, तो अब, अब मैं इसको जी से डिनोट करती हूँ, ठीक है, सिंप्लिसिटी के लिए। तो ये जी कैसा है, इसके पास एक आइडेंटिटी है, एक हॉरिजॉन्टल फ्लिप है, एक वर्टिकल फ्लिप है और एक रोटेशन है जो कि वी एच के बराबर है या फिर एच वी के बराबर है।
ठीक है, आप अंदर लिख सकते हो such that H V is equal to V H, और यहाँ पे सारे जो एलिमेंट हैं ये सेल्फ इनवर्स हैं, यानी क्या कि H inverse is equal to H, V inverse is equal to V and H V inverse is equal to H V. ठीक है, इसको अब इतना लंबा लिखने के बजाय इसका एक और तरीका है, आप इसको इस तरह से लिख सकते हो ये कि H comma V such that H square is equal to V square is equal to H V का square is equal to identity. ठीक है, तो इसके अंदर एक दो तीन चार एलिमेंट हैं और चारों के चारों कैसे हैं, सेल्फ इनवर्स हैं। आइडेंटिटी तो होती है, बाकी के तीन भी कैसे हैं, सेल्फ इनवर्स हैं। ठीक है, और अगर मैं इसको जनरली लिखूं तो मैं लिखूंगी A B such that A square is equal to B square is equal to A B का whole square which is equal to identity. ठीक है, और इस ग्रुप को कहते हैं क्लाइन ग्रुप। ठीक है, क्लाइन ग्रुप जो कि बहुत फेमस ग्रुप है group theory के अंदर, जिसे हम डिनोट करते हैं के फोर से। ठीक है, सो ये के फोर है एक्चुअली क्या, ये क्लाइन ग्रुप है symmetry ऑफ रेक्टेंगल। ठीक है, मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल लिया है, ठीक है, स्क्वायर नहीं लिया है। हालांकि स्क्वायर भी एक रेक्टेंगल होता है लेकिन उस पर अप्लाई नहीं है। तो ये एस, एक ऐसा रेक्टेंगल है जो कि हम कह सकते हैं non square rectangle. ठीक है, सो क्लाइन ग्रुप क्या कहलाता है, क्लाइन ग्रुप बताता है symmetry ऑफ रेक्टेंगल के बारे में। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे आपको एक चीज़ बतानी है कि जो ग्रुप है वो स्टडी ऑफ symmetry ही है एक्चुअली, हम और भी चीज़ें पढ़ेंगे। ठीक है, सो फिलहाल आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि ग्रुप जो है सिर्फ नंबर्स के बारे में नहीं है, वो symmetry के बारे में है। ठीक है, जैसे कि आज हमने एक एग्जाम्पल देख लिया है। तो इसका एक और छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि ये साइन। ठीक है, इसकी जो symmetry है वो klein 4 group को रिप्रेजेंट करती है। ठीक है, वो कैसे, देखो अगर मुझे इस प्लस को जो कि आप देख रहे हो, ये वाला साइज बड़ा है, ये वाला साइज छोटा है। ठीक है, तो अगर मुझे इसी पोजीशन पे लाना है तो बहुत सारे तरीके हैं। एक क्या कि मैं इसको जो है वर्टिकल में फ्लिप करूं तो भी मेरे पास वही आएगा। ठीक है, या फिर मैं इसको जो है हॉरिजॉन्टली फ्लिप करूं तो भी मेरे पास ये बड़ा वाला साइज ऐसा रहेगा, छोटे वाले साइज इधर ही रहेंगे। या फिर मैं इसको जो है 180 से रोटेट करूं तो ये मेरा 90 डिग्री से हुआ, तो ये पहले जैसा नहीं है क्योंकि अब लंबा वाला हिस्सा हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आ गया, तो मुझे एक बार फिर से इसको करना पड़ेगा। तो फिर से क्या है, ये 180 से जब हम रोटेट करते हैं तो ये हमारी symmetry को प्रिजर्व रखता है, यानी कि जैसे पहले था वैसा ही रहता है। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये देखने में लगता नहीं होगा कोई ग्रुप है, लेकिन ये एक ग्रुप है, ठीक है, क्योंकि ये ग्रुप की सारी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करता है, ठीक है, क्लोजर की और एसोसिएटिविटी, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स और आपका existence of identity. So group is about studying symmetries, ठीक है। तो के फोर के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। इससे पहले कि मैं के फोर के एग्जाम्पल देखूं, हम के फोर का एक केले टेबल देखते हैं। तो डूइंग नथिंग, डूइंग नथिंग यानी कि हमारा, हमारे पास जो होगा पोजीशन वो वन टू थ्री होगा। फिर आपके पास आइडेंटिटी है, उस पर हॉरिजॉन्टल फ्लिप लगाओगे तो हॉरिजॉन्टल फ्लिप ही मिलेगा। उसी तरह से वर्टिकल लगाओगे तो वर्टिकल मिलेगा, एक सौ अस्सी से रोटेट करोगे तो वन एटी ही रहेगा, ठीक है। दूसरा आप ये कर सकते हो कि आप हॉरिजॉन्टल फ्लिप में हो और आप उस पर आइडेंटिटी लगा रहे हो, मतलब कुछ भी नहीं कर रहे हो, तो रेक्टेंगल जो है वो हॉरिजॉन्टल फ्लिप में ही रहेगा, ठीक है। आपने जो है रेक्टेंगल को जो है हॉरिजॉन्टल फ्लिप में रखा है, इस पर एक बार फिर से हॉरिजॉन्टल फ्लिप लगाओगे तो हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल यानी कि एच स्क्वायर जो कि किसके बराबर आएगा, आइडेंटिटी के बराबर आएगा। अगर आप हॉरिजॉन्टल फ्लिप पे वर्टिकल फ्लिप लगाते हो तो हमने देखा है क्या मिलता है, रोटेशन मिलता है। हमने ये भी देखा है जब आप हॉरिजॉन्टल पर वन एटी डिग्री से घुमाते हो उस पोजीशन को तो आपको वर्टिकल फ्लिप मिलता है, ठीक है। उसी तरह से वर्टिकल पे कुछ ना करो तो वर्टिकल ही रहेगा। वर्टिकल को जो है हॉरिजॉन्टल से लगाओ तो आर मिलेगा, वर्टिकल को वर्टिकल यानी वी स्क्वायर कितना मिलेगा, आइडेंटिटी मिलेगा, ठीक है, क्योंकि वी का इनवर्स we ही है, so V square is equal to E, V और आर मिलेगा आपको एच। आर पे कुछ मत करो तो आर वैसा ही रहेगा, आर पे हॉरिजॉन्टल फ्लिप लगाओ तो आपको वर्टिकल मिलेगा, आर पे जो है वर्टिकल फ्लिप लगाओ तो आपको हॉरिजॉन्टल मिलेगा, और आर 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 स्क्वायर यानी कि आइडेंटिटी। तो आप यहाँ पे एक symmetry देख रहे हो, बीच में क्या है, आइडेंटिटी है, ठीक है, फिर एच एच है, फिर वी वी है, फिर आर आर है, फिर वी वी एच एच। तो ऐसे symmetry देखते हैं तो हम कहते हैं कि ऐसा ग्रुप जो है क्या होता है, अबीलियन होता है, ठीक है। तो के फोर ग्रुप कैसा है, अबीलियन है, प्लस ये नॉन साइक्लिक ग्रुप है, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि के फोर ग्रुप एक ऐसा सबसे छोटा ग्रुप है जो अबीलियन है लेकिन नॉन साइक्लिक है, ठीक है। नॉन साइक्लिक क्यों है ये, क्योंकि ये किसी एक एलिमेंट से जनरेट नहीं हो रहा है। हालांकि हम इसको जो है ए बी के फॉर्म में लिख रहे हैं, ए और बी से हम चारों एलिमेंट निकाल सकते हैं, लेकिन ये किसी एक एलिमेंट से जनरेट नहीं हो रहा है, ठीक है। जो एक एलिमेंट से जनरेट होता है हम उसे कहते हैं कि वो साइक्लिक है। तो के फोर जो है वो नॉन साइक्लिक एलिमेंट है, सॉरी नॉन साइक्लिक ग्रुप है, ठीक है। इसके अलावा हम इसके कुछ सब ग्रुप्स भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो जी को अगर मैं अच्छे से लिखूं तो वो क्या होगा, ई ए बी और ए बी, ठीक है, where A B is equal to B A, ठीक है। तो इसके सब ग्रुप, पॉसिबल सब ग्रुप्स क्या हैं? एक तो आपका आइडेंटिटी होगा और एक तो ये जी खुद होगा। इसके अलावा क्या हो सकता है? इस एच वन हो सकता है ई ए, ठीक है, क्योंकि ए का इन्वर्स वो खुद ही है, तो एक ऐसा सेट बन गया जिसके पास आइडेंटिटी है, एलिमेंट है, सबके इन्वर्स एग्जिस्ट करते हैं, आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है, कम्यूटेट करते हैं, एसोसिएट करते हैं, तो ये अपने आप में ग्रुप है। उसी तरह से एच टू क्या हो सकता है? ई बी, ठीक है, क्योंकि दोनों के इन्वर्स एग्जिस्ट कर रहे हैं और बाकी प्रॉपर्टी तो वैसे ही सेटिस्फाई करते हैं। एच थ्री क्या होगा? ई और ए बी, ठीक है, और एच फोर क्या होगा? सिर्फ ई, और एच फाइव क्या होगा? पूरा का पूरा जी, यानी कि इसके पांच जो है सब ग्रुप एग्जिस्ट करते हैं, दो ट्रिवियल, तीन नॉन ट्रिवियल, ठीक है। और इसके बारे में क्या बताया जा सकता है, इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। इसका एग्जाम्पल है एक, जैसे हम मल्टीप्लिकेशन मॉडल जो हमने ऑलरेडी स्टडी किया है, तो one three five seven with multiplication modulo eight, ठीक है। यहाँ पे हर एलिमेंट का इन्वर्स वो खुद ही है, ठीक है। यानी क्या कि एक एक पकड़ के चलते हैं, जैसे थ्री है, थ्री मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो एट, इसके साथ मैं ऐसा कौन सा एलिमेंट लूँ कि मेरा आंसर वन आए? Obviously three, because three into three is nine, और नाइन को एट से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा? वन आएगा, ठीक है। उसी तरह से फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करो तो ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव को एट से डिवाइड करो तो ट्वेंटी फोर और रिमाइंडर वन। उसी तरह से सेवन, यानी कि हर एलिमेंट क्या है? सेल्फ इनवर्स है, ठीक है। इसके ऊपर हमने एक थियरम भी देखा था कि जिस ग्रुप में चार एलिमेंट होते हैं वो सेल्फ इनवर्स होते हैं, वो अबिलियन होता है, ठीक है। ऐसे भी हमने कोई थियरम पढ़ी थी। एक ये एग्जाम्पल हो सकता है। दूसरा एक मैट्रिक्स के फॉर्म में, ठीक है, मैट्रिक्स के फॉर्म में हम एक एग्जाम्पल ले सकते हैं टू बाई टू के मैट्रिक्स। तो यहाँ पे आपकी जो आइडेंटिटी होगी वो तो ऑब्वियसली आपकी इस तरह से आइडेंटिटी मैट्रिक्स होती है टू बाई टू में, ये आपकी आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। इसमें ए है one zero zero minus one, B is minus one zero zero one. आप ए बी को मल्टीप्लाई कीजिए और देखिए आपका आंसर कितना आता है, यानी कि सी कितना आएगा, minus one zero zero minus one. इसको भी आप चेक कर सकते हो। ये जो सेट है ये मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के साथ क्या बनाता है, ग्रुप बनाता है। एक और एग्जाम्पल आपको देती हूँ, ठीक है। एस फोर का एक सब ग्रुप है। एस फोर यानी क्या, परमुटेशन ग्रुप, ठीक है, जहाँ पर वन टू थ्री फोर और दूसरा सेट वन टू थ्री फोर, इसके बीच में जितने भी पॉसिबल वेज हैं वन वन करस्पॉन्डेंस के, वो सारे मैपिंग का कलेक्शन, ठीक है। तो परमुटेशन ग्रुप हम पढ़ेंगे। सो इस एस फोर का एक सब ग्रुप है जिसके अंदर एलिमेंट है आइडेंटिटी, यानी कि 1 2 3 4, 1 2 3 4 पर ही मैप होगा, ठीक है। नेक्स्ट इज 1 2 3 4, यानी कि 1 2 पर मैप है, 2 1 पे मैप है और 3 4 पर और 4 3 पर मैप है। उसी तरह से सिमिलरली 1 3 2 4 1 4 और 2 3, ठीक है। तो ये एक ऐसा सब ग्रुप है जो klein 4 group को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि इसके सारे एलिमेंट कैसे हैं, सेल्फ इनवर्स है, किन्हीं दो एलिमेंट को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको तीसरा एलिमेंट मिलेगा, ठीक है, और रिवर्स में भी करोगे तो भी वही आंसर आएगा, यानी कि कम्यूटेट भी करता है, ठीक है। सो आई होप आपको जो है klein 4 group आपको समझ में आया हो थ्रू दिस rectangle puzzle, ठीक है। सो हम ऐसे और भी जो है अलजेब्रिक स्ट्रक्चर, ऐसे और भी ग्रुप्स को विजुअलाइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है।